Hi Sakhis, welcome back to my channel. आज के वीडियो में इतनी खूबसूरत हेयर स्टाइल को मैंने आपके साथ शेयर किया है। ये हेयर स्टाइल मैंने दो तरह से बनाया है, बहुत ही आसान है, आप इसको खुद से भी बना सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं इस हेयर स्टाइल को स्टेप बाय स्टेप मैंने कैसे बनाया है। सबसे पहले एक लो पोनी बना लीजिए आप, मिड में भी बना सकते हैं पोनी को। और उसके बाद इस तरह से, जिस तरह से मैं निकाल रही हूँ, दोनों दो हिस्से में पोनी को करके इस तरह से आप पोनी को दूसरी तरफ निकाल लीजिए, ठीक है। उसके बाद एक गूंथ लगानी है, बालों को तीन हिस्से में करना है और गूंथ लगानी है। उसका छोटी छोटी लेयर्स जो है वो इस तरह से लेते जाना है। अब शुरू वाले लेयर्स को नॉर्मली लेना है, फिर तीसरी जो लेयर्स ली है उसको थोड़ा सा ट्विस्ट किया है मैंने, और उसके बाद फिर से देखिए इसको लिया है और इस तरह से हल्के से ट्विस्ट किया है मैंने। ट्विस्ट करते जाइए और ये चोटी आगे बढ़ाते चले जाइए, तो वन साइड से इसमें french वाला लुक आएगा। और इसी तरह से हमने पूरे बालों की गूंथ लगा ली है। वीडियो अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक कर देना। लाइक करने के साथ साथ आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना और सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी को ज़रूर दबाना, जिससे कि नोटिफिकेशन आप तक जाता रहे। तो इस तरह से हमने पूरी गूंथ लगा लेनी है और उसके बाद लास्ट वाला जो लेना है उसको भी ट्विस्ट करके इस तरह से ले लेना है। अगर आपके बाल छोटे हैं तो भी ये स्टाइल बन जाएगा, बट थोड़ा सा छोटा बनेगा। इनके बाल मीडियम लेंथ के हैं तो इनके बालों में इस तरह से पूरी गूंथ लगाने के बाद मैंने यहाँ पे रबर बैंड से सिक्योर कर दिया है बालों को। अब हमने क्या करना है, ये पहला वाला स्टाइल है, ये वाला जो स्टाइल है इसको इस तरह से करने के बाद सिंपली हमने इस तरह से कर देना है और उसके बाद हेयर पिन से सिक्योर कर देना है, जूड़ा पिन से। आप चाहे तो इसके अंदर एक स्टफ़ी भी डाल सकते हैं, उस पर भी ये लेयर्स आएगी तो अच्छी लगेगी, बट यहाँ पे बाल ही सफिशिएंट थे तो मैंने यहाँ पे स्टफ़ी नहीं लगाया। और नीचे वाले जो लेयर्स नीचे थोड़े से लटक से रहे थे उसको जूड़ा पिन या बॉब पिन की सहायता से हमने इस तरह से सेट कर दिया। तो देखिए बहुत ही खूबसूरत और मिनटों में बन जाने वाला हेयर स्टाइल है ये। और उसके बाद यहाँ पे वाइट फ्लावर से मैंने इसको सेट कर दिया है। तो इस तरह से आप डेकोरेट कर सकते हो, या फिर एक मोती की माला ली है मैंने और उसकी सहायता से इसको डेकोरेट किया है। तो इस तरह की ज्वेलरी अगर आपके पास हेयर एसेसरीज नहीं है तो इस तरह की ज्वेलरी भी आप डेकोरेट कर सकते हो। तो इस तरह से देखिए कि ये वाला हेयर स्टाइल बन गया। अब हमने देखना है कि दूसरा स्टाइल हमने कैसे बनाना है। इस पहले हम इस स्टाइल का फाइनल लुक देख लेते हैं। तो ये है इस हेयर स्टाइल का आपका। आप ये सेकंड स्टाइल देखते हैं हम। सेकंड स्टाइल के लिए हमने क्या किया है, उसको फिर से खोल लिया है जो गूंथ बनाई थी हमने, और उसको ऊपर ले जाते हुए इस तरह से चोटी को अंदर किया है। जो नीचे वाली चोटी है ना उसको इस तरह से अंदर किया है और ऐसे इस तरह से फैलाते हुए पूरे सर पे रख, क्राउन एरिया तक पहुँच गया है ये मेरा और यहाँ पे मैंने पिन लगा दिया है इस तरह से देखिए। तो ये वाला लुक भी काफ़ी अच्छा लगता है और इस तरह से आप बनाओगे तो काफ़ी प्यारा सा लगेगा और ये एक तरह से french Bun का लुक आ जाता है। तो देखिए फाइनल लुक इसका किस तरह से आया है। होप की वीडियो अच्छी लगी अच्छी लगी हो तो कमेंट ज़रूर करना। Thank you for watching. मिलती हूँ किसी अगली वीडियो में। अगला वीडियो वीडियो शायद फेशियल का है तो आप देखना बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you for watching. Thank you again.